रिवा जिले के नई गड़ी थाना चेतर में आठ वर्सी बच्ची को अपहरण करने का किया गया प्रयाश रिवा जिले के नई गड़ी में जुडमानिया में नाबरलिक लड़की का अपहरण करने का मामला सामने आया है वहीं पीडित ने आरोप लगाया कि पुलिस ने कोई भी नहीं कामी करकर उल्टा 2000 रुपए पैसे लेकर सांत रहने को कहा रिवा के नई गड़ी थाना चेतर के जुड़मनिया गाउं में आठ वरसी बच्ची के अपहरन में मामला प्रकास में आया है पवन पटेल नामा की युवा का अपहरन करने का महिला के द्वारा आरोप लगाया गया है बिगत चार दिनों पूर्वे सुबह तकरीबन चार बजे के आज पास सभी लोग घर में सो रहे थे लेकिन अभी तक कोई भी कारवाई नहीं हुई हम लोग चाहते हैं कि आरोपी को उपर केस दर्ज किया जाए वरना आरोपी किसी भी वक्त किसी बड़ी घटना को वारदात को अंजाम दे सकता है प्रियाग एस्पेस नियूज के लिए रिवा मध्यप्रदेश से रोहित पैटल की खास रिपोर्ट पामन पतेल गाहों के जुडमनीया रगुनाथ लंका टोला इसका ठानेल की घृति और कोई कारवा ही नहीं ठीक क्या पता कि का मारने के लिए भागा था कि काहे के लिए भागा था इत्ती बड़ी बच्ची को कभी नहीं दरूहा गजेडिया था बीच में और बहुत दिना सी हमला करता था दूचार गाउं में पता कि यह आज मेरे पास यह करता था यह बच्ची थी रोड के उपार जी सोबत रही घर में कमरा में दर्वाजा में घर में दादी के साथ चार बच्ची थी और एक लड़का सोबा था हाँ तीसी लड़की को बला दर्वाजा के बताई उसके रादी में अभी अहां पर स्काइट की है तो क्या स्वासन मिला था कि सासन मिया मिला था कि जाओ सब हो जाएगा जी जाना आना पर गुडिया